Hello guys, welcome back to channel. मेरा नाम है सौरभ, आप देख रहे हैं Life Xplod और आज के ब्लॉग में आपका स्वागत करता हूं। आज हम हैं Bhowali में ghodakhal mandir पर, जिसे Golu devta का मंदिर भी कहते हैं। तो इस मंदिर की विशेषता ये है कि यहाँ पर बहुत सारी घंटियाँ बांधी जाती हैं। जब लोग अर्जी लगाते हैं तो बहुत सारी घंटियाँ बांधते हैं, साथ में अपनी अरदास जो है वो एक पेपर में लिख करके और घंटी के साथ में बांध देते हैं। जब आपकी अरदास पूरी हो जाए तो आप वापस से आइएगा और उससे बड़ी घंटी बांधिएगा। तो यहाँ पर इस प्रथा के चलते बहुत सारे लोग आते हैं और हज़ारों लाखों की संख्या में यहाँ पर घंटियाँ बंधी हुई हैं। तो चलिए आपको दिखाते हैं गोलू देव का मंदिर।
सो अब हम पहुँच रहे हैं Golu devta का मंदिर, जिसे गोलजू का भी मंदिर बोलते हैं, घंटे वाला मंदिर भी बोलते हैं। ये मंदिर जो है ये Bhowali में, जो Nainital के पास में है Bhowali, वहाँ पे सैनिक स्कूल घोड़ाखाल के पास में पड़ता है। अगर जो आप सैनिक स्कूल घोड़ाखाल पहुँच गए तो आप इस मंदिर तक पहुँच जाएंगे। यहाँ पर आप पर्सनल व्हीकल या प्राइवेट व्हीकल दोनों से आ सकते हैं। सामने जस्ट सामने जो आपको दिख रहा है ये है सैनिक स्कूल घोड़ाखाल और इसके जस्ट बाजू से रास्ता जो है मंदिर में गया हुआ है। गोलू के बारे में बहुत सारी मान्यताएं हैं। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि ये उत्तराखंड कुमायूं रेंज में और आसपास के ज़िलों के कुल देवता हैं। और ये भी कहा जाता है कि Golu devta की उत्पत्ति गौर भैरव भगवान शिव के अवतार के रूप में मानी जाती है। Golu devta को उत्तराखंड के न्याय का देवता कहा जाता है। कहीं न्याय न मिलने पर लोग Golu devta के दरबार में हाजिरी लगाते हैं और लोगों की मान्यता है कि Golu devta के दरबार में उन्हें तुरंत न्याय मिल जाता है।
आइए गोलू देव का मंदिर घूमते हुए आपकी वीडियो बना रहे हैं।
लो
खुश, इतना जुगाड़, इतना जुगाड़,
लात न मार दे कोई।
इतने घंटे लगे अभी से देखो,
यहाँ देखो कितना शीतल सा लग रहा है।
ठंडा ठंडा लग रहा है, इतनी सारी घंटियाँ। भाई इस मंदिर की मान्यता का अंदाज़ा आप खाली इस बात से लगा सकते हो कि यहाँ पर घंटियाँ जो है वो जगह जगह पर बंधी हुई हैं। और अभी हम मंदिर में ऊपर की तरफ जा रहे हैं। यहाँ पर ये सीढ़ियाँ बनी हुई हैं ऊपर जाने के लिए और बगल में देख रहे हैं आप बड़े बड़े घंटे लगे हुए हैं। मैंने इस पर पढ़ा कि जो नाम लिखा हुआ है वो किसी जोशी जी का लिखा हुआ है और वो सारे घंटे उन्होंने ही चढ़ाए हैं यहाँ पर। तो ये अभी हम ऊपर की तरफ पहुँच रहे हैं और छोटी छोटी तो हज़ारों लाखों घंटियाँ हैं, लाखों मतलब काउंट करना ही मुश्किल है मेरी समझ से। तो तो हम चल रहे हैं ऊपर की तरफ, आपको दर्शन करवाते हैं Golu devta के। जहाँ पर अभी हम रुके हुए हैं उस होम स्टे के जो ऑनर है वो बता रहे थे कि यहाँ पर बहुत सारे लोग जो हैं वो अपनी जो मुरादें होते हैं वो स्टैम्प पेपर पर लिख के लेके आते हैं और उसके बाद जो है वो यहाँ पर घंटी बांधने बांधते हैं और साथ में मुरादें जो है
वो स्टैम्प पर उसी में बांध देते हैं साथ में। अब भाई नॉर्मली तो बहुत सारे लोग यहाँ पर आते हैं जो अपने अंदर कुछ विशेष रखते हैं, कुछ मांगना चाहते हैं, है ना, वो लोग आते हैं। पर ये स्पेसिफिक कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनके कोर्ट कचहरी के काम रुके हुए होते हैं, कोई ज़मीन जायदाद का मसला है, कोई फैमिली इश्यूज़ चल रहे हैं कोर्ट कचहरी में, कोई कोर्ट केस पेंडिंग पड़ा हुआ है, तो उसके लिए ज़्यादातर लोग स्पेशली यहाँ पर आते हैं और उसके पूरा होने की मन्नत मांगते हैं। तो अभी हम पहुँच चुके हैं बिल्कुल मंदिर प्रांगण में। मेरे सामने आप ये दृश्य देख सकते हैं जिसमें घंटियाँ बंधी हुई हैं, लोगों की अरदास बंधी हुई है और लोग पेपर पे कैसे बांध बांध के लोगों ने हर घंटी के साथ साथ में जो है अपनी अरदास यहाँ पर लगा रखी है, इस उम्मीद से कि Golu devta उनकी जो मुरादें हैं वो पूरी करेंगे, उन पर कृपा बरसाएंगे, उनके बिगड़े हुए काम जो है वो बनाएंगे। और सामने ये मैं दिखाता हूँ, देखिए एक किसी का कोर्ट का मसला फंसा हुआ है, उन्होंने यहाँ पर अपनी अरदास लगा रखी है, उन्होंने खुला लगा दिया तो मैंने भी इसे देख लिया। ऐसे ही सब लोग यहाँ पर अपनी अरदास लगाते हैं।
देखिए
लेकिन ये है ना।
कितनी सारी यहाँ पे घंटियाँ हैं, हर तरफ घंटी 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 घंटी। हजारों लोग यहाँ पर अपनी अरदास लगाते हैं।
जब यहाँ पर आप मंदिर प्रांगण में आएंगे तो यहाँ पर आपको प्रसाद की कोई दुकान नहीं मिलेगी। तो आप जब नीचे आर्मी पब्लिक स्कूल के पास से ऊपर की तरफ चढ़ेंगे, वहीं पर शॉप बनी हुई है, वहाँ से आप प्रसाद ले लीजिएगा। मेरे सामने आप साक्षात Golu devta का मंदिर देख रहे हैं। ये सामने मुख्य मंदिर यहाँ का जो है Golu devta का, वो यही है। यहीं पर लोग जो है अपना प्रसाद लेकर के आते हैं और बैठ के यहाँ पर पूजा करवाते हैं पहले, और पूजा होने के बाद फिर आपको घंटी जो है वो बांधनी होती है, अपनी मन्नत मांगनी होती है और आपकी जो पूजा होती है वो कंप्लीट हो जाती है। यहाँ पर आने का कोई स्पेसिफिक दिन है ये तो मुझे पता नहीं है किस दिन स्पेसिफिक आते हैं। मुझे लगता है कि हमेशा आप आ सकते हैं। और आने के बाद आपको ये मुख्य मंदिर जो है वो दिखेगा। यहाँ पर लोग लाइन लगाकर खड़े होते हैं और लाइन लगाने के बाद ये लाइन काफ़ी लंबी है, पीछे से घूम के वापस इस मंदिर के सामने आती है और यहाँ पर आपको थोड़ी देर रुकना पड़ता है। यहाँ पर पंडित जी पूजा करवाते हैं और पूजा होने के बाद जो है आप बाहर की तरफ निकल जाते हैं और अपना जो है वो स्टैम्प वगैरह जो बांधना है आप अपना बांध दीजिएगा और बाहर आ जाइएगा। जैसे कि बाकी हिंदू मंदिरों में भी मुख्य मंदिर के अलावा बहुत सारे छोटे छोटे मंदिर होते हैं, वैसे यहाँ पर भी बहुत सारे ऐसे मंदिर हैं जहाँ पर आप भगवान के दर्शन प्राप्त कर सकते हैं।
तो गाइस ये था घोड़ाखाल का मंदिर, जिसे गोलू देव का मंदिर भी कहते हैं। मैंने आपको अच्छे से मंदिर दिखाया, अच्छे से दर्शन करवा दिया। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। अगर जो ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, अपना ख्याल रखिए। Bye bye, take care.